यह है Yamaha r15m। इसकी कलर की बात करें तो ये मेटेलिक ग्रे कलर की है और ये टॉप एंड मॉडल है। तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। और आज मैं आया हूं Murraya Yamaha 0 mile Bairiya road Muzaffarpur स्थित शोरूम में। तो दोस्तों, आप अगर यामाहा के किसी भी बाइक का टेस्ट ड्राइव लेना चाहते हैं या किसी भी इंक्वायरी करना चाहते हैं यामाहा के किसी भी बाइक या स्कूटी का, तो आप शोरूम में विजिट कर सकते हैं। शोरूम की सारी डिटेल्स मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको इसका एक छोटा सा वॉक अराउंड करके दिखा देता हूं। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं इस बाइक का फ्रंट लुक कुछ इस तरह का है। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ R15M की स्टिकर वर्क दी गई है। इसकी हेडलाइट की बात की जाए तो आपको LED में प्रोवाइड किया है कंपनी ने। इसके दोनों साइड LED DRL provide की गई है। इसका फ्रंट सस्पेंशन आप देख सकते हैं, इसमें USD fork suspension दिया गया है। इस बाइक में आपको ड्यूअल हॉर्न मिल जाता है। दोस्तों, बात करेंगे इसके ब्रेकिंग सिस्टम की, तो ये ड्यूअल चैनल ABS के साथ आती है। इसके फ्रंट और रियर दोनों में डिस्क ब्रेक लगा है। फ्रंट ब्रेक की बात की जाए तो 282 mm की मिल जाती है और रियर ब्रेक की बात की जाए तो 220 mm की मिल जाती है। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं इसका फुल्ली डिजिटल मीटर कंसोल कुछ इस तरह का दिखता है। ये ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के साथ आती है और इसमें speedometer, odometer, trip meter, fuel gauge, clock, gear position indicator ये सब कंपनी ने प्रोवाइड किया है। ये सब आपको डिजिटली शो हो जाता है।
तो दोस्तों अब आते हैं इसके राइट हैंडल पे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे स्टार्ट स्टॉप का बटन मिल जाता है और उसके नीचे आपको हजार्ड लाइट का स्विच मिल जाता है और उसके नीचे ट्रिप रीसेट करने का और इंस्ट्रूमेंट कंसोल के इंफॉर्मेशन का स्विच मिल जाता है। तो दोस्तों अब आते हैं इसके लेफ्ट हैंडल पे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये low beam, high beam, pass, turn indicator और हॉर्न की स्विच मिल जाती है। तो गाइज आप देख सकते हैं इसका फ्यूल टैंक कुछ इस तरह का है, काफ़ी मस्कुलर सा फ्यूल टैंक दिया गया है और ये ब्लैक और ग्रे कलर की है जो कि काफ़ी बढ़िया लग रही है इस बाइक पे। और ये हल्का ब्लू कलर का भी लाइन जैसा दिया गया जो कि काफ़ी बढ़िया लग रहा है। यामाहा का लोगो आगे में दिया गया है। काफ़ी मस्कुलर फ्यूल टैंक दिया गया है इस बाइक का। इसकी फ्यूल टैंक की कैपेसिटी 11 लीटर्स की है। तो गाइस आप देख सकते हैं यहाँ R15M की स्टिकर वर्क मिल जाती है जो कि इसके लुक को काफ़ी इन्हेंस कर दे रहा है। और यहाँ पे आप साइड इंडिकेटर देख सकते हैं जो कि बल्ब में दिया गया है, इसे आप LED में भी करवा सकते हैं जो कि एसेसरीज का पार्ट होगा। तो गाइस इसके सीट की बात करें तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का इसमें स्प्लिट सीट मिल जाता है। यहाँ आप देख सकते हैं R15M का हल्का सा स्टिकर वर्क भी दिया गया है। इसकी बैक पैनल की बात करें तो कुछ इस तरह का बैक पैनल काफ़ी कट शेप दिया गया जो कि इसके लुक को काफ़ी इन्हेंस कर दे रहा है। तो गाइज आप देख सकते हैं साइड से ये बाइक कुछ इस तरह की दिखती है। पिलियन के लिए फुटरेस्ट दिया गया है। अब आते हैं इसके बैक लुक पे। तो बैक से ये बाइक कुछ इस तरह का दिखता है। इसकी टेल लाइट LED में प्रोवाइड की गई है। देख सकते हैं इसका दोनों टर्न इंडिकेटर वो बल्ब में दिया गया है। नीचे साइड रिफ्लेक्टर दिया गया है, उसके नीचे आप रजिस्ट्रेशन प्लेट लगा सकते हैं। इसमें ग्रैब हैंडल प्रोवाइड नहीं की गई है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे साड़ी गार्ड दिया गया है। इसमें ओपन चैन कवर मिल जाता है। और इसकी रियर सस्पेंशन की बात करें तो linked type monoshock suspension मिल जाता है। तो दोस्तों नेक्स्ट अब बात करेंगे इसके टायर साइज की। तो इसके फ्रंट में 180 17 और रियर में 140 70 R17 का की टायर प्रोवाइड की गई है। ये दोनों टायर्स ट्यूबलेस में दिए गए हैं। दोस्तों नेक्स्ट अब बात करेंगे इसके इंजन स्पेसिफिकेशन के बारे में। तो ये बाइक 155 cc की आती है। ये 6 स्पीड गियर बॉक्स के साथ आती है। मैक्सिमम पावर की बात की जाए तो 18.4 PS की जनरेट करती है 10,000 RPM पे। और मैक्सिमम टॉर्क की बात की जाए तो 14.2 Nm की टॉर्क जनरेट करती है 7500 RPM पे। तो गाइस नेक्स्ट अब बात करेंगे इसके कुछ एडिशनल फीचर के बारे में। तो इसमें आपको VVA technology मिल जाता है, क्विक शिफ्टर का भी ऑप्शन मिल जाता है, राइडिंग मोड मिल जाता है, ट्रैक्शन कंट्रोल मिल जाता है, स्लीपर क्लच के साथ ये बाइक आती है। तो गाइस इस बाइक में आपको सिर्फ सेल्फ स्टार्ट का ऑप्शन मिल जाता है, किक प्रोवाइड नहीं की गई है। तो गाइस अब बात करेंगे इसके डायमेंशंस की। तो width 725 mm, length 1990 mm, height 1135 mm, saddle height की बात करें तो 815 mm, ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो 170 mm, wheel base 1325 mm, curb weight 142 kg की दी गई है। तो दोस्तों अब बात करेंगे इसके ऑन रोड प्राइस की। तो ये बाइक 2,23,600 में ऑन रोड प्राइस मुजफ्फरपुर में मिल जाती है। तो दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you so much.